बिहार में पिछले दो दिनों में राम नौमी के तेवहार के संबन्द में आयोजित की गई है जैसा कि आप जानते हैं यह तेवहार संपन्द हुआ है हर वर्ष की तरह बल्कि उससे कुछ ज्यादा प्रशासनी कस्तर पर तयारी और चौकसी रखी गई थी राम नौमी के तेवहार के लगबग एक सब्ता पहले राज्य के मुक्ष सचिव डीजीपी साहाब अपर मुक्ष सचिव ग्री विभाग और पुलिस के वरी अधिकारियों के दौरा वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से राज्य के सभी जिला पतादिकारी पुलिस अधिक चक वरीय पुलिस अधिक चक रेंज के आईजी और डी आईजी और डिविजनल कमिश्टर के साहथ वीडियो कॉन्फरेंस करके मुख्याले से उनके साथ निदेश भी उनको दिये गए थे और उनकी द्वारा की गई तैयारी बंदोबस्त की समिक्षा भी की गई थी इंट्रिजन्स जो था वो भी शेयर किया गया था पिछले वर्षों की घटनाओं के आदार पर और पुलिस और मजिस्ट्रेट की तैन शेश सभी अस्थानों पर ये तेवार शांती पूर्वक संपन हुआ और इसके लिए मैं राज्य की पुलिस को जो श्री आरिस भट्टी डीजीपी साहिब की नेतरितु में क्याम कर रही है और गिरी विभाग और मजिस्ट्रेशी को जो चैतन्य परसाद जी के नेतरितु म हैं मैं धन्यवाद भी देता हूं कि बिहार शरीफ और सासराम में कुछ कोशिश की गई अशान्ती फैलाने की कि गटनाएं करने का प्रयास किया गया कुछ गटनाएं उस परयास के समय हो गई लेकिन वरी अधिकारियों के परिवएक्षण में और अस्थानिये जिला परसादन और पुलिस परसादन के प्रयास से बहुत जल्दी उन पर काबू पालिया गया और किसी भी प्रकार की गरबड़ी या शांती को व्यापक पैमाने पर फैलने से रोका गया आज भी सुबह से इस्थिती सामान ने चल लही है शांती वविस्ता पहाल है लेकिन आज माननी है मुखमंत्री जी ने राज् तथ्यों से व्यावगत हुए और मुख्य सचीव और डीजीपी को निदेश दिया और हम दोनों के माध्यम से इन दोनों अधिकारियों के माध्यम से राज्य के पूरे जिला प्रसाशन और पुलिस प्रसाशन को निदेश दिया कि हर कीमत पर शांती व्यवस्ता बहार लख जाए जो दोशी हैं अभी तक गरवड़ी करने वाले उनकी पाचान की जाए और पाचान करने के बाद उनकी विरुद्ध कानुनी करवई करते हुए उनको सजा दिलाई जाए तो अभी जो प्रात्मिक्ता होगी वह यहीं होगी कि राज में जो ऐसे तत्व हैं जिन्होंने इ कि सामाजिक और कानूनी अपराद किया उनको कानून के दारे में लाकर के सजा उनको दिलाई जाए तो यह मानिय मुक्पंत्रीजे का निदेश हुआ है और मैं उनका यह निदेश आपके माध्यम से मीडिया की माध्यम से सभी तक पहुचाना चाहता हूं कि राज्य सरकार इस बात पर दिड़ है कि शांती ववस्था बनी रहेगी और किसी किसम की गरबड़ी करने को परदास्त नहीं किया जाएगा की कारवाई हुई है जिसके आकड़े उपलब्ध है और जो पुलिस का काम है उस पर बीजीपी साहिब और एडीजी साहिब यहांबर मौजूद है तो मैं उनसे अनुरोद करूँगा कि उस पर आपको सम्मूलित करना चाहेंगे इसे बताता हूँ वर्तमान में पूरे राज्य में विदी विवस्था की स्थिती पूरी तरह से नियंतरन में है सासाराम और बिहार शरीफ में जो कुछ घटनाएं हुई उन में अभी तक कुल एक सो नौ विक्ती जो इन कांडों में से लिफट पाए गए हैं उनकी ग्रिफतारी हो चुकी है और लगातार हम उन लोगों की पहचान करके ग्रिफतारी का कारिकरम जारी रखेंगे किसी भी ऐसे असमाजिक तत्थ को बक्षा नहीं जाएगा और कानून की पूरी ताकत के साथ उन से निप्टा जाएगा ये निश्चित तोर पे एक प्रियास था राज्यकी अमन शान्ती को भंग करने का जिसको पुलिस प्रशासन ने जिला प्रशासन ने मिलकर के इसको विफल किया है और हम पूरी तरह confident हैं कि आगे कोई ऐसी घटना को हम नहीं होने देंगे जिससे के आम समाने शान्ती ववस्था पे कोई प्रतिकुल प्रभाव पड़े जो ऐसे अंसर हैं समाज में छोड़े बहुत कहीं न कहीं हो सकता है कोई ऐसे विक्ति हो उनकी भी हम पहचान करके उनको कानून के दाएरे में लाएंगे धन्यवाद एक ही विक्ति की मौत हुई और वो आपको मालूम है उसमें भी हमने कांट दर्ज करके ग्रिपतारियां की है और बाकी कुछ नई बात इसमें ये है कि जो सासाराम में कुछ लोग बंब से जक्मी थे कल रात में ही हमने यहां से एफसल की टीम और डॉग स्कॉड को बेज करके सुबह पांच बजे हमारी एफसल की टीम पहुंच गई थी और उसने जांच करके जो वहां पे अंच मिला था एक्स्प्लोशिव सबस्टन्स का उससे हमने ये साबित कर लिया कि वो किसी तरह का किसी के ओपर हमला नहीं था वो व्यक्ति स्वेम ही या तो बंब बना रहे थे या उसको हैंडल कर रहे थे तो वो व्यक्ति जो जक्मी है वो अपरादी की कटेगरी में आये हैं उनको हमने ग्रिफ्तार कर लिया उनका इलाज चल रहा है जब वो बहतर हो जाएंगे हॉस्पिटल दे चूटेंगे तो वो जेल जाएंगे छे हैं ना छे छे व्यक्ति हैं स्थानिय प्रशासन से पूछे हम लोग आपको खुल ओवरॉल व्यू दे रहे हैं और अश्वस्त कर रहे हैं आम जन को आपके माद्यम से के पूरी तरह स्थितीन यंत्रणिया वो अनकनेक्टिड इश्यू है उसका कोई तालुक नहीं है वो तो अपरादी थे यहां उसको बना रहे थे यहां हैंडल कर रहे थे उसमें वो घटना हुआ और बिलकुल अलग स्थान पे हुआ जहां वो जहोंपड़ी में बना रहे थे उसकी भी हमने पहचान कर ली वहां देखिए हर चीज की इंपुट होना एक पहलू है जैसे मुक्सचे महदे ने कहा 1832 जलूस पूरे राज्य में चल रहे थे रामनौमी के अफसर पर और ये दो स्थानों को छोड़ करके बाकी सारे सफल रूप से संपन हुए हैं तो निश्ची थी जो इंपुट थी जो उसक देप्लाइमेंट थी वह सही रूप से की गई कई बार कुछ मौके पे कुछ ऐसा होता है तो उसके अधार पर वो भी प्रयास था बहुत तुरंत प्रशासन ने कारवाई की है और उसको नियंतरित किया कांडो में बिल्कुल निश्पक्ष और ठोस अनुसंधान होगा जहां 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 भी ऐसी कोई व्यक्ति से पीछे अगर हैं उनको एक्सपोज करके कानून करें में लाए जाला है थान है कर दो कानून की दाहरे में लाए हैं इसकेट सingyya को तकन विश्पक्रा जा बिल्क को सबता पर हर वर्ष कुछ अथिलिक बल मांग किये जाते हैं मिल्ल कि नियुक्छ मांग जाते bastante इस बार भी कुछ मैंग की थी उसमें हमको चार कंपनी और बल मिला है देर रातरी में जो आज दिन में पहुंच गया है आपने एक और बात पुछा था था समान ने जो हम हर रामनौमी के पर्फ के समय पे करते हैं उसी रूप में था अडिशनल इस घटना होने के बाद हमने कुछ कंपनी मांगी उसम वो फोर कंपनी उसमें हैं जो कल रात का जो हमने रिक्विजिशन किया तो उसमें चार कंपनी उन्होंने भेजी है जो आज दिन में पहुंच तो सब पर कारवाई होगा आपने स्चिंत रहें एक एक वीडियो का अनलिसे और कारवाई होगा सब चीज की जाँच होगी कोई बक्षा नहीं जाएगा आप देखते जाएगे लिकिन हां कहीं अगर उलंगन है वो सब की तो जाँच होगी सब चीज फूटेज की जाँच होगी आपको बताया जाएगा ड्यूटर अब मैं अब मैं अब रमुक सची मुद 묶्वाल है सब्सक्राइव ने कि हम लोग तेजी का लगा था ग्यार जाएगा कि एक जाएगा वियूटे है तो यह पर लञाडिय की इस्तिति हुए पता दी है और जो तैयारी आती है और जो इस टेप दिये तो जो रफता दी है जान्य वाप्टें से बाक्या आप पता देंगे जिते हैं अगर अगर अगर